आइए जानते हैं काले चूहे सांप के बारे में। काले चूहे सांप जब घेर लिए जाते हैं या धमकी दी जाती है तो अक्सर रक्षात्मक मुद्रा में कुंडली मार लेते हैं, फुफकारते हैं और बार बार हमला करते हैं। वे पूंछ को तेजी से हिलाते भी हैं। इसका परिणाम यह होता है कि कई लोग इस खतरनाक दिखने वाले सांप को इसके साहसिक व्यवहार और रंग पैटर्न के कारण राइटलस्नेक या यहाँ तक कि कॉपरहेड समझ लेते हैं। पुराने समय के लोग कभी-कभी काले चूहे के सांप को पायलट सांप के रूप में संदर्भित करते हैं। यह गलत धारणा है कि यह सांप जहरीले रैटलस्नेक को जंगल में सुरक्षित मांद वाले क्षेत्रों में ले जाता है या मार्गदर्शन करता है। दूसरा सामान्य नाम चिकन स्नेक है, क्योंकि काला चूहा कभी-कभी चिकन कॉप्स और मुर्गी घरों के पास पाया जाता है, जहां वे कभी-कभी चिकन अंडे खाते हैं। ब्लैक रैट स्नेक संयुक्त राज्य अमेरिका में पाए जाने वाले रैट स्नेक की कई प्रजातियों में से एक है। रैट स्नेक बड़े, शक्तिशाली, गैर विषैले सांप होते हैं जो विभिन्न प्रकार की शिकार प्रजातियों को खाते हैं। ये जॉर्जिया में पाए जाने वाले सबसे बड़े सांप हैं। जानकारी अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें।